तो गाइस आज हम जानने वाले हैं कि जो हम Nanoplastia या फिर Taninoplastia ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है गाइस। Nanoplastia आपको पता ही होगा जो फ्लोरेक्टिव वगैरह में आ, आ रहा है, और जो टेनो Taninoplastia, इन सब के ऊपर मैं थ्योरी बना रखी है, प्रैक्टिकल भी बना रखा है कि इसको कैसे किया जाता है, इनका क्या रिजल्ट है। आप वीडियो जाकर देख सकते हैं, मैंने इनके ऊपर वीडियो बनाई हुई है और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख लेना। अब मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रही थी क्या हम कलर कर सकते हैं इन दोनों ट्रीटमेंट के बाद। अगर कोई क्लाइंट है, आपने उनके हेयर पे Nanoplastia या फिर Taninoplastia कर दिया, तो उनके ऊपर आप Hair Color कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अब देखिएगा, इस कैरेटिन है, कैरेटिन के बाद आप कलर करोगे तो वो कैरेटिन का रिजल्ट थोड़ा सा जो है वो कम हो जाता है, ठीक है गाइस। चाहे आप उसके उस पर ट्वेंटी वॉल्यूम से कलर कर लो तो रिजल्ट कम हो जाता है। लेकिन लेकिन हमारा आज का जो सवाल यही है कि लेकिन हमारा यही सवाल है कि यार Nanoplastia Taninoplastia के बाद हम Hair Color कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको ऐसी सिचुएशन पड़ती है कि क्लाइंट को आपको पहले ही पता है क्लाइंट ने पैकेज लिया है कि हमें Hair Color और ये ट्रीटमेंट लेना है, ठीक है, तो गाइस आप क्या कर सकते हो, उनको पहले कलर दे सकते हो, ठीक है, पहले Hair Color दे सकते हो। लेकिन इन ट्रीटमेंट के बाद क्या होता है कि जो कलर है ना वो फेडेड हो जाता है, ठीक है, फेड हो जाता है और ना लेवल एक से तीन लेवल अप हो जाता है। एक तो खैर अब नहीं होता इन ट्रीटमेंट के बाद, तीन ही सीधा होता है, दो तीन होता है, ठीक है। कलर और लिफ्ट हो जाता है। कलर का कोई क्लाइंट कहती है ना कि मेरे को थोड़ा सा डार्क कलर चाहिए, ये ट्रीटमेंट उसको लाइट कर देते हैं। मान लीजिए क्लाइंट ने आपसे कलर मांगा है सेवन पॉइंट थ्री, तो अगर आप सेवन पॉइंट थ्री करके ये ट्रीटमेंट करोगे ना, वो कलर को लाइट कर देगा, मतलब उसकी जो गोल्ड की इंटेंसिटी को वो बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। तो आपको क्या करना है, क्लाइंट को five point three plus four point three mix करके कलर करना है ताकि डेप्थ थोड़ी कम रहे। फिर आपको ये ट्रीटमेंट करना है। अब बात होती है कि अगर ये ट्रीटमेंट हमने कर दिया, क्लाइंट ने हमसे बाद में कलर मांगा कि हम कलर कर सकते हैं, गाइस इसका जो आंसर है वो है यस, आप कलर कर सकते हो, लेकिन इसके लेकिन इसके लिए भी कुछ रूल है, गाइडलाइंस है। वो ये है कि आप जो कलर कर रहे हो वो आप 40 वॉल्यूम या फिर 30 वॉल्यूम में नहीं कर सकते, क्योंकि गाइस हाइड्रोजन जो पेरोक्साइड होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा कलर को लिफ्ट करते हो, लिफ्ट करते हैं तो इनके अंदर जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड की मात्रा जो होती है वो ज़्यादा होती है, तो उससे क्या होता है हमारा जो ट्रीटमेंट है वो निकलने लग जाता है, उतरने लग जाता है बालों से, तो बालों में फ्रीजनेस क्रिएट कर देता है, ट्रीटमेंट उतार देता है। और आपको भी पता है कि ये जो मार्केट में ट्रीटमेंट है ये इतने सस्ते नहीं अवेलेबल है, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली ट्रीटमेंट है। और अगर आप क्लाइंट की जीत पे कलर करते हो थर्टी फोर्टी के साथ तो वो आप बेकार कर रहे हो, उनके पैसे भी बर्बाद होगा, आपका टाइम बर्बाद होगा, आपका प्रोडक्ट खर्च होगा, आपके क्लाइंट भी बिगड़ेंगे। उनको समझाओ थर्टी फोर्टी में कोई भी कलर नहीं ले सकते हो। आप बात करें तो आप ट्वेंटी में ले सकते हो, लेकिन आप लोग बोलोगे कि ट्वेंटी वॉल्यूम में तो भी कलर अच्छा आता नहीं है, उतना दिखता भी नहीं है ज़्यादा। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ कि ट्वेंटी वॉल्यूम में देखो आप कलर कर सकते हो। जैसे कि आप अगर किसी क्लाइंट को थोड़ा सा चोको में जाना है, मोगनी चॉकलेट में, तो सेवन पॉइंट थ्री फाइव आप ट्वेंटी वॉल्यूम में कर सकते हो। अगर बात करते हैं अगर बाल थिन है तो ये कलर आपको अच्छा खासा दिख जाएगा, अच्छा खासा दिखेगा। लेकिन बात नहीं आती है अगर बाल ज़्यादा ब्लैक की तरफ होता है, डार्क हेयर होता है, तो उस पर कैसे करें। तो गाइस यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, देखो अब कलर तो हमें करना ही करना है, लेकिन यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। आप क्या कर सकते हो, कोई सी भी ब्रांड में जाओ, आप चाहे वो श्वार्ज़कॉफ में जाओ या फिर वेला में जाओ या फिर लॉरियल में जाओ, ठीक है गाइस, या फिर मैट्रिक्स में जाओ, इन सब में जो है हाई लिफ्टिंग कलर्स होते हैं, ठीक है। हाई लिफ्टिंग आप समझ रहे होगे, हाई लिफ्टिंग का आप मतलब ये समझ लो जैसे कि जो सीरीज आपको नाइन से ट्वेल्व तक की सीरीज होती है, थर्टीन की सीरीज होती है, बड़े बड़े नंबर वाली सीरीज जो होती है ये हाई लिफ्टिंग होती है। ये डार्क हेयर को विदाउट प्री लाइटनिंग लिफ्टिंग अच्छी खासी दे देती है, लेकिन इनकी भी कंडीशंस जो होती है वो फोर्टी वॉल्यूम में अच्छा खासा दे देती है। लेकिन आप इनको ट्वेंटी वॉल्यूम में भी करेंगे तो वो इससे ज़्यादा, जो आप seven point three, eight point three five से ज़्यादा आपको इंटेंसिटी देती है ये हाई लिफ्टिंग सीरीज। जैसे कि आप देखो श्वार्ज़कॉफ में आप ट्वेल्व डैश टू ले लो, ठीक है। ट्वेल्व डैश वन ले लो, टेन डैश टू वन ले लो, इनको ट्वेंटी वॉल्यूम में आप करो, अच्छा खासा आपका जो ब्राउन की शेड आपको अच्छी खासी मिल जाएगी। ट्वेल्व स्ट्रोक वन ले लो, ट्वेल्व स्ट्रोक टू ले लो, इस तरह की सीरीज इसमें आपको मिल जाएगी। लॉरियल में तो काफ़ी ज़्यादा हाई लिफ्टिंग है, आप देखो नाइन डबल जीरो एस ले सकते हो ट्वेंटी वॉल्यूम में, इसमें भी आपको अच्छा खासा कलर मिल जाएगा। लॉरियल में बहुत सारे गाइस हाई लिफ्टिंग, ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, ट्वेल्व पॉइंट थ्री है, तेरह नंबर है, ट्वेल्व पॉइंट वन है, ट्वेल्व पॉइंट सेवन है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, ट्वेल्व पॉइंट फोर है, बहुत सारी सीरीज है। देखो मोगनी भी रिफ्लेक्शन मिलेगी, गोल्ड की भी मिलेगी, कॉपर की मिलेगी, फिर आपको मोगनी की मिलेगी, लिख दिया ना मोगनी, हाँ। तो ये ब्राउन में आपको आएगा, ये थोड़ा सा मैट रिफ्लेक्शन देगा कॉपर में। बहुत सारी वैरायटी है जो आपको लॉरियल में मिल जाएगी। मैट्रिक्स में भी सेम एज it is है, ट्वेल्व ए आता है जो हमारा ट्वेल्व पॉइंट वन होता है, ठीक है गाइस। इसी तरीके से ट्वेल्व सी यानी कि ट्वेल्व पॉइंट फोर जो बारह की सीरीज के कलर होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। कोई कोई क्या होता है स्ट्रिक्स का ब्रांड यूज़ करता है तो उनके लिए हाई लिफ्टिंग कलर स्ट्रिक्स वालों ने नहीं निकाल रखी है, लेकिन उनका जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वो है, वो क्या कर सकते हैं, स्ट्रिक्स का नाइन पॉइंट वन ले लो और आप ट्वेंटी वॉल्यूम में कर दो तो अच्छी खासी वाइब्रेंसी आ जाएगी। अगर कलर ज़्यादा डार्क है आप टेन नंबर लो, खाली दस नंबर का स्टिक्स का ट्यूब आता है वो लीजिए और ट्वेंटी वॉल्यूम में क्लाइंट को लगा दे तो अच्छा खासा आपका जो है कलर आ जाएगा। लेकिन इसमें आपको रिफ्लेक्शन की ज़्यादा वो नहीं मिलेगी वेरिएंस, तो ब्राउन शेड में आएगा, गोल्डन ब्राउन में, ठीक है। इसमें कूल ब्राउन आ जाता है क्योंकि इसमें कॉपर ब्राउन आता है, इसमें रिफ्लेक्शन आपको मिल जाती है, ठीक है। लेकिन क्या है आपकी क्लाइंट का ये कलर तो चेंज हो ही जाएगा, एटलीस्ट ब्लैक से हटके। आजकल ब्राउन कलर ऐसा होता है सभी को पसंद आता है, ठीक है इस ब्राउन कलर सबको पसंद आता है। तो अगर आपको ज़्यादा रिफ्लेक्शन की साइड जाना है तो आप फिर लॉरियल में जाओ, सबसे बेटर है। तो आप क्या कर सकते हो, Nanoplastia Taninoplastia के बाद Hair Color कर सकते हो, लेकिन ट्वेंटी वॉल्यूम में ही। कुछ लोग कैरेटिन के बाद भी ट्वेंटी वॉल्यूम में कर देते हैं, फिर उनको वो भी कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन गाइस केराटिन के बाद आप ट्वेंटी में भी कर रहे हो ना, क्योंकि आप आजकल केराटिन बहुत बेसिक ट्रीटमेंट हो गया, अब जो आ रहे हैं वो मैन आजकल ट्रेंड में यही चलते हैं और एडवांस ट्रीटमेंट है ये। एडवांस इसलिए ही बोला जाता है क्योंकि कुछ ना कुछ इसमें कुछ एक्स्ट्रा ही होता है, ठीक है। इसके बाद आप कलर कर सकते हो लेकिन ट्वेंटी वॉल्यूम में। I hope guys आपको अच्छे से वीडियो समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करना, अगर वीडियो हल्की या थोड़ी सी भी नॉलेजेबल रही होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो गाइस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye.